नमस्कार दोस्तों, आयुष स्टडी में आपका स्वागत है। दोस्तों हम लोग जो है Eduteria का Bihar SSC के लिए प्रैक्टिस सेट चला रहे हैं। आज तक जो है हम लोग सेट नंबर छः तक का जो है डिस्कशन कर लिया है। आज जो है हम लोग सेट नंबर सात का डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारा Telegram channel Ayush study join कर सकते हैं। वहाँ पे मैं सभी वीडियो का पीडीएफ डाल दिया करता हूँ। उसका लिंक जो है हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, आप वहाँ से चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जो है कपड़े धोने के साबुन में फिलर के रूप में काम नहीं आता है? तो ग्लिसरॉल जो है इसका उपयोग कॉस्मेटिक्स में होता है, ना कि कपड़े धोने के साबुन में फिलर के रूप में। तो इसका आंसर नंबर एक सही होगा। साबुन जो है उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण या फिर पोटेशियम लवण होते हैं। जो इससे हम लोग कपड़ा धोते हैं वो सोडियम लवण कहलाते हैं, इसे हार्ड साबुन भी कहा जाता है। और जो नहाने के लिए यूज किया जाता है उसको हम लोग पोटेशियम लवण कहते कहते हैं और उसको मुलायम साबुन भी कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जो है जीवाणु विनाइट्रीकरण की प्रक्रिया में भाग लेता है? तो स्यूडोमोनास ये जो है विनाइट्रीकरण की प्रक्रिया में भाग लेता है। राइजोबियम जो है मटर कुल के पौधों की जड़ में रहते हैं और वायुमंडल से नाइट्रोजन का स्थिर स्थिरीकरण करता है। ये एजोटोवेक्टर, एजोस्पाइरिलियम तथा क्लोस्ट्रीडियम जीवाणु जो है स्वतंत्र रूप से मिट्टी में निवास करता है और मिट्टी के कणों के बीच में स्थित नाइट्रोजन को जो है ये स्थिरीकरण करते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन को थायमिन कहा जाता है? तो विटामिन बी वन को जो है थायमिन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा इसका। विटामिन बी ट्वेल्व को जो है साइनोकोबालामिन कहा जाता है। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहा जाता है और विटामिन बी सिक्स को जो है पायरिडॉक्सिन कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है? तो जिसको गर्म करने पर जिसका आयतन जो है बढ़ता है वो दाब बढ़ाने पर जो है उसका गलनांक भी बढ़ता है, जैसे कि घी और मोम होते हैं। उसी प्रकार जिसका गर्म करने पर जिसका आयतन घटता है उसको दाब बढ़ाने पर जो है उसका गलनांक भी घटता है। तो बर्फ जो है, बर्फ में दाब जब इसको गर्म करने पर इसका आयतन कमता है तो इसको दाब बढ़ाने पर इसका गलनांक भी कम हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर एक सही होगा। दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक जो है घट जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ्लाविस का उत्पादन होता है, तो इसका उत्पादन जो है कवक के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर एक सही होगा। शैवाल जो है स्वपोषी होता है, जो कि कवक के साथ सहजीवी संबंध बनाता है, जिसको कि लाइकेन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक समीकरण किस नियम के अनुसार संतुलित होता है? तो ये जो है द्रव्यमान संरक्षण नियम के अनुसार जो है संतुलित होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, परमाणु में धनावेशित कणों की उपस्थिति को सर्वप्रथम निम्न में से किसने दर्शाया था? तो ये जो है गोल्डस्टीन ने दर्शाया था। अठारह सौ छियासी ईस्वी में सर्वप्रथम गोल्डस्टीन ने जो है परमाणु में धनावेशित कणों की उपस्थिति को दर्शाया था। अठारह सौ संतानवे ईस्वी में जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का खोज किया था और उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में विल्सन ने जो है न्यूट्रॉनों एवं पॉजिट्रॉन का खोज किया था और उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में चैडविक जो है न्यूट्रॉन का खोज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हीमोफीलिया एक आनुवांशिक विकार है, इसमें क्या होता है? तो हीमोफीलिया से ग्रसित व्यक्ति में जो है एक प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है, जो कि रक्त के स्कंदन के लिए आवश्यक होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मिलाने के लिए बोल रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है? तो सिनरियम जो है मलेरिया की औषधि है। कैंसर जो है कैंसर की औषधि नेक्सवार जो है ये कैंसर की औषधि है। और ओ पी वी जो है इसको कहा जाता है ओरल पोलियो वैक्सीन। ये जो है एक वैक्सीन है पोलियो का, ये औषधि नहीं है। तो इसका तीन नंबर जो है गलत है। और कुष्ठ रोग का वैक्सीन डी ओ टी एस है, तो इसका ऑप्शन नंबर तीन जो है गलत है, तो इसलिए इसका ऑप्शन नंबर चार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पौधे को जड़, तना और पत्तियों में विभाजित नहीं किया जा सकता है? तो स्पाइरोगायरा को जो है जड़, तना और पत्तियों में विभाजित नहीं किया जाता है। ये जो है थैलोफाइटा समूह के अंतर्गत आता है। थैलोफाइटा जो है वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह है। इस समूह के पौधे में जो है जड़, तना और पत्तियों में विभक्त ये नहीं होते हैं। इसमें जो है संवहन ऊतक भी नहीं पाया जाता है। टेरिडोफाइटा समूह के अंतर्गत जो है पौधे जो आते हैं वो वो जड़, तना और पत्तियों में विभेदित होते हैं। ये बाकी तीन जो है ये टेरिडोफाइटा समूह के अंतर्गत आता है और इसका शरीर जो है जड़, तना, पत्तियों में विभाजित होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दुग्ध प्रोटीन है? तो कैसीन जो है एक प्रकार से दूध का प्रोटीन, दूध प्रोटीन है, इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। दूध का उजला रंग उजला रंग जो होता है वो कैसीन प्रोटीन के कारण होता है और पीला रंग कैरोटीन प्रोटीन के कारण होता है। कैसीन को जो है मिल्क प्रोटीन भी कहा जाता है। लैक्टोजन जो है छोटी आंत से स्रावित होता है, जो कि लैक्टोज को ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज में परिवर्तित कर देता है। रेनिन जो है जठर रस से निकलने वाला एंजाइम है, जो कि कैसीन को कैल्शियम पैराकैसीनेट में बदलता है। मायोसिन जो है प्रोटीन ए टी पी के रूप में रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, जिसके कारण मूवमेंट होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, दूध प्रोटीन कैसीन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एंटीबायोटिक्स के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो एंटीबायोटिक्स जीवाणु जनित रोगों के विरुद्ध प्रभावी होता है, ये बिल्कुल सही है। ये जो है जीवाणु जनित बैक्टीरिया से संबंधित रोगों के लिए प्रभावित होता है। एंटीबायोटिक्स जो है विषाणु के विरुद्ध प्रभावित नहीं होता है, ये भी सही है। नेक्स्ट है, एंटीबायोटिक्स जुकाम एवं फ्लू में प्रभावित नहीं होता है, ये भी बिल्कुल सही है, क्योंकि जुकाम और फ्लू जो है वायरस से होने वाले रोग हैं। एंटीबायोटिक्स के दुष्प्रभाव में डिप्थीरिया, फाइलेरिया और चेचक शामिल होते हैं, तो ये गलत है। एंटीबायोटिक्स औषधि जो है जीवाणु को निष्प्रभावी करता है। डिप्थीरिया जो है जीवाणु के द्वारा होता है, फाइलेरिया जो है वेनक्रेप्टी नामक कृमि से होता है तथा चेचक जो है विषाणु से होने वाला रोग होता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर चार ये जो है गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है। तो यकृत में जो है यूरिया का संश्लेषण ऑर्निथिन चक्र के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर इसका चार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड है? तो ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज जो है कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड होते हैं। डाइसेकेराइड में आता है माल्टोज, सुक्रोज एवं लैक्टोज। माल्टोज, सुक्रोज एवं लैक्टोज जो है डाइसेकेराइड में आते हैं और पॉलीसेकेराइड में आते हैं स्टार्च, ग्लाइकोजन एवं सेल्यूलोज। ये जो है पॉलीसेकेराइड के अंतर्गत आते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर मोनोसेकेराइड में ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाए तो गुरुत्वीय त्वरण किस दिशा में आरोपित होगा? तो गुरुत्वीय त्वरण जो है गेंद की गति के विपरीत दिशा में काम करती है, तो ऑप्शन नंबर इसका एक होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक रूप से जल है, तो जल ये जो है रासायनिक रूप से एक ऑक्साइड है। ऑप्शन नंबर इसका बी होगा। रासायनिक रूप से जो है जल एक ऑक्साइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति के दूसरे नियम के अनुसार किसी दिए हुए बल के लिए उत्पन्न त्वरण व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो गति के दूसरे नियम के अनुसार जो है बल बराबर होता है, F बराबर होता है m into ए। तो बोल रहा है बल के लिए उत्पन्न त्वरण व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो ए जो होता है ए बराबर होगा F upon M। तो ये जो है द्रव्यमान का व्युत्क्रमानुपाती होता है द्वितीय नियम के अनुसार, तो इसका ऑप्शन नंबर चार सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुप्रस्थ तरंग क्या है? तो अनुप्रस्थ तरंग जो है यह तरंगों में माध्यम के कणों के संचरण की दिशा के लंबवत में कंपन करता है। तो ये बिल्कुल सही है, यही सही होगा। तरंगों को माध्यम के कण तरंगों के संचरण की दिशा में समानांतर, ये नहीं होगा, ये अनुदैर्ध्य तरंग होता है। अनुप्रस्थ तरंग इस तरह से चलता है लंबवत। ये तरंग वे होते हैं जिसके संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होता है, ये भी गलत है क्योंकि अनुप्रस्थ तरंग को संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ये अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंग है, ये भी गलत होगा। माध्यम के कणों की संचरण की दिशा में लंबवत होता है अनुदैर्ध्य तरंग। ये जो है श्रृंग और गर्त के रूप में आगे बढ़ता है। इस तरंग को जो है ध्रुवित यानी कि पोलराइज किया जा सकता है, जैसे कि सितार की डोरी में कंपन होना और प्रकाश आदि जो है अनुप्रस्थ तरंग के उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में सल्फर डाइऑक्साइड का प्रदूषण का सूचक है। तो लाइकेन जो है वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषण का सूचक है, तो ऑप्शन नंबर इसका एक सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कटहल में खाने योग्य भाग है। तो कटहल में खाने योग्य भाग है सहपत्र और परिदल पुंज, ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंगों का गुणन नहीं है? तो विद्युत चुंबकीय तरंग जो है व्यक्तिकरण तथा विवर्तन नहीं दिखाती है, ये जो है पहला ही सही होगा इसका। ये तरंग जो है व्यक्तिकरण तथा विवर्तन नहीं दिखाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसायन प्रयोगशाला में उपयोग में लाए जाने वाला लिटमस प्राप्त होता है। तो ये जो है लाइकेन से प्राप्त होता है। ये रोसेला नामक लाइकेन से लिटमस को प्राप्त किया जाता है। नीला लिटमस जो है अम्ल की उपस्थिति में लाल रंग में परिवर्तन हो जाता है और लाल लिटमस जो है क्षार की उपस्थिति में नीला रंग में परिवर्तित हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाह्य कर्ण का कठोर लचीला भाग बना होता है, तो ये जो है कॉर्टिलेज का बना होता है। ऑप्शन नंबर सी होगा इसका, कॉर्टिलेज का बना होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्वारेजिया में नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड निम्न में से किस अनुपात में उपस्थित रहते हैं? तो ये जो है वन रेशियो थ्री के अनुपात में उपस्थित रहता है एक्वारेजिया में। नाइट्रिक अम्ल वन होता है और हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है तीन के रेशियो में उपस्थित रहता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साठ वाट का एक रेडियो यदि पचास घंटा चला हो तो उसके द्वारा कितना विद्युत ऊर्जा का उपयोग किया जाएगा? तो उसके द्वारा जो है तीन किलोवाट ऊर्जा का उपयोग किया जाएगा। साठ इंटू पचास करने पर जो है तीन किलोवाट आएगा, तीन किलोवाट घंटा। ऑप्शन नंबर एक सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम सभा की सदस्यता है तो प्रत्येक ग्रामीण की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो ग्राम सभा की सदस्यता के लिए जो है प्रत्येक व्यक्ति की कम से कम आयु अठारह वर्ष होना चाहिए। ऑप्शन नंबर चार सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? तो बिहार में जो है प्रथम बार राष्ट्रपति शासन उनतीस जून उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर छब्बीस फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक लागू रहा था। तो ये जो है उनतीस जून उन्नीस सौ अड़सठ को लागू हुआ था और उन्नीस सौ उनहत्तर तक लागू रहा था। अंतिम बार बिहार में जो है राष्ट्रपति शासन दो हज़ार पाँच में लागू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, आपात उपबंध का संबंध संविधान के किस भाग में? तो संविधान के अठारह अठारह नंबर भाग में जो है आपात उपबंध है, अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक वर्णित है। ये तीन सौ बावन से तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ तक जो है आपात काल का वर्णन किया गया है आर्टिकल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो अनुच्छेद उनचालीस के एक जो है समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता का वर्णन करता है, ये बिल्कुल सही है। अनुच्छेद उनतीस जो है अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण प्रदान करता है, ये भी सही है। अड़तालीस अनुच्छेद चौवालीस जो है नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का वर्णन करता है, ये सही है। अनुच्छेद पचास जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का में अभिवृद्धि करने के लिए बोलता है, ये बिल्कुल गलत है। अनुच्छेद पचास जो है बोलता है कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण करना, जबकि अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की अभिवृद्धि जो है आर्टिकल इक्यावन में दिया गया है। तो इसका ऑप्शन नंबर चार होगा, ये जो है सुमेलित नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अंतर्गत धन विधेयक को प्रस्तुत किया जाता है। तो धन विधेयक को जो है लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक सही होगा। अनुच्छेद एक सौ नौ का एक में कहा गया है कि धन विधेयक राज्यसभा में पुनः स्थापित नहीं किया जाएगा, अतः धन विधेयक को केवल जो है लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे सौंपती है? तो लोक लेखा समिति जो है अपना रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष को सौंपती है। ऑप्शन नंबर चार होगा इसका, लोकसभा अध्यक्ष को ये जो है अपना रिपोर्ट सौंपती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रपति नियुक्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति के पद पर कार्य नहीं किया है? तो नीलम संजीवा रेड्डी जो है उपराष्ट्रपति होने से राष्ट्रपति नियुक्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति के पद पर धारण नहीं किया है। भैरव सिंह शेखावत उपराष्ट्रपति थे तो थे पर राष्ट्रपति नहीं बने थे। ये जो है उपराष्ट्रपति थे लेकिन राष्ट्रपति नहीं बने थे। ऑप्शन नंबर इसका एक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों हेतु संविधान सभा द्वारा गठित समिति को अध्यक्ष कौन थे? तो मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक हेतु संविधान सभा द्वारा गठित समिति के अध्यक्ष जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ऑप्शन नंबर चार होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष यूरोप में अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के मध्य सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ हुआ? सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में जो है अंग्रेज एवं फ्रांसीसियों के बीच जो है यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ हुआ। यूरोप में युद्ध प्रारंभ होने से भारत में भी अंग्रेज एवं फ्रांसीसियों के मध्य जो है तृतीय कर्नाटक युद्ध जो कि सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक चला था हुआ था, ये उसी के प्रभाव के कारण हुआ था। इस युद्ध में जो है पराजित होकर फ्रांसीसी जो है भारत में प्रभावहीन हो गया था। तो ऑप्शन नंबर इसका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में प्रथम समाचार पत्र का प्रकाशन किस स्थान से हुआ था? तो ये जो है कोलकाता से हुआ था। हिंदी भाषा में प्रथम समाचार पत्र का प्रकाशन तीस मई अठारह सौ छप्पन ईस्वी को जुगल किशोर ने कलकत्ता से किया था। हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र जो था उदंत मार्तंड था। उदंत मार्तंड था जो हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र था। इसको जुगल किशोर ने जो है तीस मई अठारह सौ छब्बीस ईस्वी को कोलकाता से प्रकाशित किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्था का गठन जो है दादा भाई नौरोजी ने नहीं किया था?
तो लंदन इंडिया सोसाइटी की स्थापना दादा भाई नेहरू ने एवं डब्ल्यू सी बनर्जी के द्वारा लंदन में किया गया था अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में इसका स्थापना किया गया था। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, इसका स्थापना दादा भाई नेहरू ने लंदन में ही किया था अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, इसका स्थापना जो है बदरुद्दीन तैयबजी, के टी तेलंग एवं फिरोज शाह मेहता ने किया था। इसको जो है बदरुद्दीन तैयबजी, के टी तेलंग एवं फिरोज शाह मेहता ने अठारह सौ पचासी ईस्वी में इसका गठन किया था, स्थापना। नेक्स्ट है बॉम्बे एसोसिएशन, इसकी स्थापना अठारह सौ बावन ईस्वी में दादा भाई नेहरू ने मुंबई में किया था। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है ये इनका गठन दादा भाई नेहरू ने नहीं किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा कार्य जो है उन्नीस सौ इकतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में हुआ था? तो मौलिक अधिकार का प्रस्ताव पारित हुआ था, ये बिल्कुल सही है। आर्थिक नीति का प्रस्ताव भी जो है इसमें पारित किया गया था, ये भी सही है। गांधी इरविन समझौते का अनुमोदन किया गया था, ये भी बिल्कुल सही है। ये तीनों काम जो है उन्नीस सौ इकतीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में हुआ था। तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो डी होगा, एक दो और तीन तीनों सही होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के सूरत अधिवेशन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो सूरत अधिवेशन के समय भारत का वायसराय जो था लॉर्ड मिंटो द्वितीय। ऑप्शन नंबर बी सही होगा इसका। इसका कार्यकाल उन्नीस सौ पाँच से लेके उन्नीस सौ दस तक था और कांग्रेस का सूरत अधिवेशन जो है उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ था, उन्नीस सौ सात ईस्वी में ये हुआ था। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान जो है छात्रों द्वारा स्वराज ट्रेन का संचालन किया गया था? तो ये जो है भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किया गया था। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने दो अस्पा एवं सिंह अस्पा की नीति को लागू किया था? तो दो अस्पा और सिंह अस्पा की नीति को जहांगीर के द्वारा लागू किया गया था। ऑप्शन नंबर इसका एक सही होगा। जहांगीर ने एक ऐसी प्रथा चलाई थी जिसमें कि बिना जात पद बढ़ाए भी जो है मनसबदारों को अधिक संख्या में सेना रखने का कहा जाता था। इस नीति को ही दो अस्पा एवं सिंह अस्पा नीति कहा गया था। इस तरह जो है मनसबदारों की सैन्य शक्ति बढ़ा दी जाती थी। सर्वप्रथम यह पद जो है महावत खां को दिया गया था।
जहांगीर ने अपने समय में सिक्कों पर अपनी आकृति बनवाया था, साथ ही उस पर अपनी और नूरजहां का नाम भी जो है अंकित करवाया था। इसके समय निसार जो है चांदी का सिक्का था जो रुपये के चौथाई के बराबर होता था। ऑप्शन नंबर इसका एक सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, सतनामी विद्रोह किस मुगल शासक के समय हुआ था? तो ये जो है औरंगजेब के समय हुआ था सतनामी विद्रोह। उन्नीस सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में किसान एवं मुगलों के बीच जो है मथुरा के निकट नागरतोल नामक स्थान पर यह विद्रोह हुआ था। तो ऑप्शन नंबर इसका चार होगा। सतनामी विद्रोह सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था, किसान एवं मुगल के बीच मथुरा के निकट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक काल में किस नदी को सर्वाधिक पवित्र नदी माना गया है? तो सरस्वती को जो है सर्वाधिक पवित्र नदी माना गया है ऋग्वैदिक काल में, और सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी सिंधु को बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस महाजनपद का संबंध बिहार से नहीं है? तो वत्स जो है अंग बिहार के भागलपुर एवं मुंगेर जिले में के अंतर्गत आते हैं अंग वाला क्षेत्र। वर्तमान में बिहार में मुंगेर और जो भागलपुर का क्षेत्र है वो अंग के क्षेत्र आते थे। मगध जो है दक्षिणी बिहार एवं वज्ज जो है उसको वैशाली उत्तरी बिहार में अवस्थित है। वत्स महाजनपद की भौगोलिक स्थिति कौशाम्बी है, मतलब अभी जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश के अंतर्गत ही आता है। ऑप्शन नंबर चार सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने पाटलिपुत्रा पर आक्रमण कर वहां से बुद्ध का भिक्षा पात्र एवं एक अनोखा कुक्कुट अपने साथ ले गया था? तो ये जो है कनिष्क था। कनिष्क ने पाटलिपुत्रा पर आक्रमण किया और वहां के प्रसिद्ध विद्वान अश्वघोष बुद्ध का भिक्षा पात्र और एक अनोखा कुक्कुट प्राप्त किया था। ऑप्शन नंबर चार इसका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेरोजगारों के सहायता के लिए दिल्ली के निम्न निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना किया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने जो है रोजगार कार्यालय की स्थापना किया था। ऑप्शन नंबर इसका चार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
निम्नलिखित में से उत्तर दिशा की ओर के क्रम वाली पर्वत श्रेणी कौन सी है? बोल रहा है उत्तर दिशा की ओर पर्वत श्रेणी वाली, तो इसका एक ट्रिक होता है, इसको याद कर लीजिएगा, के एल पी डी, बीच में जे होता है। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल और धौलाधर। तो बोल रहा है उत्तर दिशा की ओर, तो सबसे पहले धौलाधर आएगा तो यह है नहीं, फिर पीर पंजाल आएगा, तो देखिए पीर पंजाल, फिर जास्कर, फिर लद्दाख, फिर काराकोरम। पीर पंजाल पर्वत श्रेणी, जास्कर पर्वत श्रेणी, लद्दाख पर्वत श्रेणी और काराकोरम पर्वत श्रेणी। इसका ऑप्शन नंबर बी ही होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मिलान करने के लिए बोल रहा है, नदियां एक को नदियां दो से मिलाने के लिए। तो कृष्णा जो है, कृष्णा की सहायक नदी भीमा है, एक का चार होगा। ब्रह्मपुत्रा की जो है तीस्ता है, गोदावरी का इंद्रावती और यमुना का चंबल है। तो इसका होगा एक का चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, ऑप्शन नंबर एक होगा इसका। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कोरोमंडल तट का विस्तार है। तो कोरोमंडल तट का विस्तार जो है कुमार कुमारी अंतर्द्वीप से लेकर कृष्णा नदी डेल्टा तक है, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका। कोरोमंडल तट का जो है नामांकन पुर्तगाली यात्री के द्वारा किया गया था। यह क्षेत्र जो है चोल राजवंश के द्वारा शासित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीली क्रांति किस फसल के उत्पादन से संबंधित है? तो पीली क्रांति जो है तिलहन से उत्पादित संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए होगा इसका। पीली क्रांति के जनक जो है शशांक पांडे को कहा जाता है। शशांक पांडे जो है पीली क्रांति के जनक कहा जाता है इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो मसाई जो है पूर्वी अफ्रीका का है, ये जो है सही सुमेलित है, और कांगो जो है ये गलत है। सेमांग जो है मलेशिया की जनजाति है। अब बुद्धू जो है अरब मरुस्थलीय क्षेत्र का है और सकाई जो है ये इंडोनेशिया का है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो है सही सुमेलित है और बाकी तीन गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में निम्नलिखित में से कौन सा श्रेणी जो है नवीनतम पर्वत श्रेणी है पूछ रहा है। तो इसमें से हिमालय पर्वत श्रेणी जो है सबसे नवीनतम पर्वत श्रेणी है और अरावली पर्वत श्रेणी जो है भारत में सर्वाधिक प्राचीन पर्वत श्रृंखला माना जाता है अरावली पर्वत को। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है हिमालय पर्वत श्रेणी होगा इसका, जो सबसे नवीनतम है। नेक्स्ट है एक चंद्रमास की अवधि कितनी होती है? तो एक चंद्रमास का अवधि होता है चौबीस घंटे और बावन मिनट, ऑप्शन नंबर ए, चौबीस घंटे और बावन मिनट होता है एक चंद्रमास की अवधि।
चंद्रमा को पृथ्वी की एक परिक्रमा करने में जो है सत्ताईस दिन और आठ घंटे का समय लगता है। चंद्र दिवस एवं सौर दिवस की तुलना में जो है चंद्र दिवस पचास मिनट अधिक लंबा होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए होगा। चंद्रमा जो है चंद्र वर्ष लगभग तीन सौ चौवन दिन लंबा होता है। अगला क्वेश्चन है, सौभाग्य योजना संबंधित है। तो सौभाग्य योजना जो है गरीबी रेखा के नीचे वाले परिवारों को मुफ्त बिजली के प्रावधान से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटल नवप्रवर्तन यानी अटल इनोवेशन मिशन किसके द्वारा किसके अधीन स्थापित किया गया है? तो ये जो है नीति आयोग के अधीन स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूचनाओं सूचकांकों में से कौन सा मानव विकास सूचकांक यानी कि एच डी I की गणना से संबंधित नहीं है? तो जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय, ये तीन जो है मानव विकास सूचकांक की गणना से संबंधित है और सामाजिक असमानता ये जो है इसमें सम्मिलित नहीं किया गया है इसको। तो ऑप्शन नंबर चार जो है इसमें सम्मिलित नहीं किया गया। अगला क्वेश्चन है, भारत में सेवा कर किसकी सिफारिश से लागू हुआ था? तो भारत में जो है सेवा कर राजा जे चेलैया समिति की सिफारिश पर लागू किया गया था। ऑप्शन नंबर बी सही होगा इसका। वर्तमान में जो है सेवा कर वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जी एस टी में विलय कर दिया गया है वर्तमान में इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नाबार्ड बैंक पुनर्वित्त उपबंध नहीं कर, कराता है। किसको जो है पुनर्वित्त उपबंध नहीं कराता है नाबार्ड? तो ये जो है निर्यात आयात बैंक को जो है ये ये उपलब्ध नहीं कराता है। ऑप्शन नंबर सी इसका होगा। अनुसूचित व्यापारिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक और राज्य भूमि विकास बैंक को जो है नाबार्ड बैंक जो है पुनर्वित्त उपलब्ध कराता है। नाबार्ड की स्थापना जो है उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में किया था किया गया था उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में इसका स्थापना किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र जो है महासागर में होता है। ऑप्शन नंबर एक सही होगा इसका। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? तो खाद्य श्रृंखला का निर्माण जो है घास, बकरी और आदमी, ऑप्शन नंबर बी इसका होगा। ये जो है खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है। घास जो है प्राथमिक उत्पादक होता है और बकरी जो है प्राथमिक उपभोक्ता होता है और आदमी जो है द्वितीय उपभोक्ता होता है।
तो इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है सूची एक को सूची दो से मिलाने के लिए। तो उत्तराखंड में जो है राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है, ऑप्शन ई होगा। दो होगा इसका। असम में जो है मानस राष्ट्रीय उद्यान है, ओडिशा में जो है सिमलीपाल है और कर्नाटक में बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान है। तो इसका ऑप्शन होगा दो चार तीन एक, ऑप्शन नंबर बी सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस वर्ष किया गया था? तो इसका स्थापना जो है उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में किया गया था रूस के सहयोग से। इसका स्थापना जो है रूस के सहयोग से किया गया था उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस देश की संसद का नाम फेडरल असेंबली है? तो तुर्की के संसद का नाम जो है ग्रैंड नेशनल असेंबली है, मिस्र के संसद का नाम पीपुल्स असेंबली है और फ्रांस के संसद का नाम जो है नेशनल असेंबली है। तो ये फेडरल असेंबली जो है इसमें से किसी का नहीं है। तो फेडरल असेंबली जो है स्विट्जरलैंड का है, फेडरल असेंबली स्विट्जरलैंड का है। तो इसका ऑप्शन नंबर चार होगा, कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है लाली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो लाली वन्यजीव अभ्यारण्य जो है अरुणाचल में स्थित है, ब्रह्मपुत्रा नदी के तट पर ये वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। ऑप्शन नंबर इसका एक सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन्यजीव सप्ताह मनाया जाता है। तो वन्यजीव सप्ताह जो है अक्टूबर के पहले सप्ताह में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर एक सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस राज्य सरकार के द्वारा जो है हमर बेटी हमर मान योजना शुरुआत किया गया है? तो ये जो है छत्तीसगढ़ स्टेट के द्वारा जो है हमर बेटी हमर मान योजना शुरुआत किया गया है। तो ऑप्शन नंबर इसका एक सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्मोक एंड एस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक जो है अमिताभ घोष है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉर्पेट दो हज़ार तेईस सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत तथा किस देश के मध्य हुआ है? तो ये अभ्यास जो है मई दो हज़ार तेईस में भारत तथा थाईलैंड के बीच हुआ था। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका। ये जो है मध्य अंडमान सागर में हुआ था इसका आयोजन और इस इसमें जो है दोनों देश का नौसैनिक युद्ध अभ्यास हुआ था ये, यानी कि दोनों देश का जो है नौसेना ने इसमें भाग लिया था। तो इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक शांति सूचकांक दो हज़ार बाईस में जो है भारत का स्थान क्या है? तो भारत का स्थान इसमें जो है एक सौ पैंतीसवां है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। भारत का स्थान इसमें एक सौ पैंतीसवां है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाईसवें विधि आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष जो है ऋतुराज अवस्थी को नियुक्त किया गया है। और इक्कीसवें आयोग के अध्यक्ष जो थे बलबीर सिंह चौहान थे। ये जो है इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष थे। पहले विधि आयोग की स्थापना जो है उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनवर इब्राहिम हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? तो ये जो है मलेशिया के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। ऑप्शन नंबर एक सही होगा इसका। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर है तथा यहाँ की मुद्रा जो है रिंगिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस दो हज़ार तेईस का विषय क्या है? तो दो हज़ार तेईस का विषय है health for all. Option number B, health for all जो है विश्व स्वास्थ्य दिवस दो हज़ार तेईस का विषय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन गेम्स दो हज़ार बाईस का आयोजन कहाँ किया गया था? तो दो हज़ार बाईस जो एशियन गेम हुआ था वो चाइना में हुआ था। ऑप्शन नंबर एक सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार तेईस से किसे सम्मानित किया गया? तो दो हज़ार तेईस में जो है भौतिकी का नोबेल प्राइज जो है पियरे एगोस्टिनी, फेरेक कास्य और एनी एल हुइलियर तीनों होगा, मतलब सभी जो है इस चारों तीनों को दिया गया था दो हज़ार तेईस का भौतिक के क्षेत्र में नोबेल प्राइज। तो इसका ऑप्शन नंबर चार सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो केरला जो है भारत में अपना अपना जो है इंटरनेट स्टार्ट करने वाला पहला राज्य है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक होगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है, बजट तेईस चौबीस में केंद्र सरकार ने देश के कितने ब्लॉकों में जो है आकांक्षी ब्लॉक योजना कार्यक्रम का शुरुआत किया है? तो ये जो है कुल पाँच सौ ब्लॉकों में स्टार्ट किया गया है। ऑप्शन नंबर चार सही होगा इसका। आज के लिए इतना ही दोस्तों। छिहत्तर से लेके, जैसा कि आप लोग जानते हैं, छिहत्तर से डेढ़ सौ तक जो है इसमें मैथ और reasoning का क्वेश्चन दिया हुआ है, तो उसको हम लोग अभी नहीं कवर कर रहे हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। यदि आप इस वीडियो का पी डी एफ चाहते हैं तो आप हमारा Telegram channel Ayush study join कर सकते हैं। उसका लिंक जो है हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। धन्यवाद।